हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आरंभ हिंदी पाठमाला अध्याय नौ का सेकंड पार्ट करेंगे। अपने पिता को भरोसा दिलाकर धर्मपाद ने काम शुरू कर दिया। कुछ ही समय में उसने कलश को स्थापित कर दिया, मतलब कि उसने जो था मंदिर के शीर्ष पर कलश रख दिया था। यह सही था कि कलश की स्थापना धर्मपाद ने की थी, लेकिन वह अपने पिता को सिबोई और सिबोई आदि को अपमानित करके इसका श्रेय नहीं लेना चाहता था। मतलब कि वह ये नहीं कहना चाहता था कि भाई ये जो है शीर्ष पे मंदिर के मैंने रखा है कलश। अतः उसने मंदिर के शीर्ष से कूदकर आत्महत्या कर ली। कोणार्क के इस मंदिर के साथ धर्मपाद का नाम भी अमर हो गया। बारह सौ छप्पन ईस्वी में मंदिर का कार्य संपन्न हो जाने पर राजा निहाल हो गया। अपनी कल्पना को साकार रूप में देखकर उसने सभी शिल्पियों को बहुत सा धन और सम्मान दिया। कोणार्क का सूर्य मंदिर अपने आप में कला कौशल का एक अद्भुत नमूना है, मतलब कि विचित्र नमूना है। जिस समय यह बना था तब समुद्र की तेज लहरें इस मंदिर के द्वार और सीढ़ियों की धुलाई करती थी। आज समुद्र इस मंदिर से दो किलोमीटर दूर खिसक गया। कोणार्क सूर्य मंदिर के रथ के आकार का मंदिर है। बारह महीनों के प्रतीक बारह जोड़ी अलंकृत महाचक्र इस मंदिर रूपी रथ में बने हुए हैं। प्रत्येक महाचक्र यानी प्रत्येक पहिए की ऊंचाई लगभग तीन मीटर है। सूर्य के सात अश्वों के परिचायक रूप में यहाँ भी सात विशाल घोड़ों की मूर्तियाँ हैं। वास्तव में सूर्य के सात घोड़े उसी किरणों के सात रंगों के प्रतीक हैं। सूर्य के ये सात घोड़े सात दिनों का स्मरण कराते हैं। पहियों में बनी आठ तितलियाँ तिलियाँ आठ तिलियाँ दिन के आठ पैरों की प्रतीक हैं। पहियों पर बहुत बारीक और सुंदर नक्काशी की गई है। पशु पक्षी और विभिन्न देवताओं की मूर्तियाँ बनाई गई हैं। यह मंदिर सचमुच स्थापत्य कला का विशिष्ट धरोहर है। मंदिर की शिल्प कला की एक विशेषता है कला की बारीकी। मंदिर की दीवारों पर बनी पशु पक्षियों, देवी देवताओं, मनुष्य, अप्सराओं, लताओं आदि की पच्चीकारी पर पर्यटकों का मन बरबस मोह ले लेती है। मंदिर मंदिर के भीतरी भाग में सूर्य की मूर्ति स्थापित की गई है। प्रातःकाल जब सूर्य की किरणें विभिन्न मंडपों से होती हुई सूर्य की प्रतिमा पर पड़ती थी, तब प्रतिमा का मुख शांत और सौम्य दिखाई पड़ता था। मध्याह्न में सूर्य की किरणों की सीधी सीधे पड़ने से प्रतिमा के चेहरे पर कठोरता और सायंकाल सूर्य की किरणों के प्रभाव से थकावट का भाव देखा जा सकता है। मध्य मतलब दोपहर में जो सूर्य की किरणें हैं वो सीधे प्रतिमा के चेहरे पर पड़ती हैं। आज तो मंदिर का अधिकांश भाग टूट गया, लेकिन अपने वैभव काल में सूर्य की किरणों के साथ साथ मंदिर की प्रतिमाओं की भावपूर्ण मुद्राओं में भी परिवर्तन आ जाता था।
यह मंदिर कितना भव्य रहा होगा, इसकी तो बस कल्पना ही की जा सकती है। महान है वह कल्पना करने वाला राजा और उससे भी महान है उसकी कल्पना को साकार करने वाले शिल्पी शिबोई सांतरा और शिल्पी विशु का पुत्र धर्मपाद। बड़ों के प्रति सम्मान की भावना दिखाना, शिल्पियों की दक्षता व संवेदनशील की अद्भुत जानकारी देना, नैतिक मूल्य। तो यहाँ तक आप इस लेसन को पढ़िए, समझिए, ठीक है। Thank you.